नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है बेसिक ELECTRICAL। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों CONVERSION OF VOLTAGE SOURCE और CONVERSION OF CURRENT SOURCE। दोस्तों हम एक प्रैक्टिकल VOLTAGE SOURCE को इक्विवेलेंट प्रैक्टिकल जो CURRENT SOURCE होता है उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों जो प्रैक्टिकल एक CURRENT SOURCE होता है उसी को हम इक्विवेलेंट VOLTAGE SOURCE में चेंज कर सकते हैं। जहाँ हम दोस्तों वोल्टेज और CURRENT SOURCE को कन्वर्जन करते हैं वो सर्किट इक्वेशन के टर्म में मैथमेटिकल इक्वेशन होते हैं। वोल्टेज और CURRENT SOURCE जब इक्विवेलेंट होते हैं दोस्तों तब उनका जो वोल्ट एम्पियर रिलेशन हर कंडीशन में सेम होना चाहिए या सेम होता है। दोस्तों वोल्टेज और करंट इक्वेशन के लिए कुछ कंडीशंस होती है। दोस्तों इसमें होता है टर्मिनल पर जो ओपन सर्किट वोल्टेज सेम होना चाहिए हमेशा ऑलवेज, और जो टर्मिनल सेकंड है टर्मि-, टर्मिनल पर जो शॉर्ट सर्किट करंट वो इक्वल होना चाहिए। दोस्तों CONVERSION OF VOLTAGE SOURCE दो टाइप के होते हैं, सॉरी कन्वर्जन जो होता है वो दो टाइप का होता है। एक होता है CONVERSION OF VOLTAGE SOURCE to CURRENT SOURCE, दूसरा होता है दोस्तों CONVERSION OF CURRENT SOURCE to VOLTAGE SOURCE। तो हम फर्स्ट देखते हैं CONVERSION OF VOLTAGE SOURCE to CURRENT SOURCE। जिस करंट में VOLTAGE SOURCE को कन्वर्ट करना चाहते हैं, जिस सर्किट में हम VOLTAGE SOURCE को कन्वर्ट करना चाहते हैं दोस्तों, उसका वोल्टेज V है, रेजिस्टेंस R मान लिया और करंट I। तो दोस्तों जब शॉर्ट सर्किट है तो करंट होगा I equal to V R होगा, ये ओम लॉ से हम जानते ही, जैसा आपको डायग्राम में दिखाया गया दोस्तों। ओपन सर्किट ये V सोर्स दिया हुआ है और शॉर्ट सर्किट में है तब ये इसका वैल्यू I का V अपॉन R जो उसमें फ्लो हो रहा है, करंट I फ्लो हो रहा है, V applied current, V applied voltage है और R इसका रेजिस्टेंस है सर्किट का। तो दोस्तों जब इसको हम ट्रांसफॉर्म करेंगे या इसका कन्वर्जन करेंगे तो कन्वर्जन से पहले दोस्तों VOLTAGE SOURCE V और रेजिस्टेंस R के सीरीज में कनेक्टेड था, देख सकते हैं आप डायग्राम में। वोल्टेज जो V है, VOLTAGE SOURCE V है वो रेजिस्टेंस R के सीरीज में कनेक्टेड है, लेकिन दोस्तों कन्वर्जन के बाद CURRENT SOURCE रेजिस्टेंस के पैरेलली कनेक्ट है। तो इस टाइप से हम दोस्तों इसको हम कन्वर्जन करके VOLTAGE SOURCE का CURRENT SOURCE में चेंज कर सकते हैं। और हमारा कोई सर्किट डायग्राम सर्किट दिया हुआ है, हम उसको सॉल्व करना चाह रहे हैं, मैथमेटिकल इक्वेशन से सॉल्व करना है या कुछ भी है इक्वेशन है, उस इस प्रकार से भी हम इसे सॉल्व भी कर सकते हैं दोस्तों। एक है दोस्तों सेकंड वाला CONVERSION OF CURRENT SOURCE to VOLTAGE SOURCE। दोस्तों इसमें हम CURRENT SOURCE को चेंज करेंगे इक्विवेलेंट VOLTAGE SOURCE में, जहाँ उनके टर्मिनल्स पर जो ओपन सर्किट वोल्टेज सेम होता है, ये कंडीशन होती है दोस्तों इसकी। इसके टर्मिनल पर ओपन सर्किट वोल्टेज सेम होना चाहिए, वो सेम होता है, जबकि टर्मिनल पर शॉर्ट सर्किट करंट इक्वल होना चाहिए, वो इक्वल होता है। तो दोस्तों जहाँ ओपन सर्किट वोल्टेज है वहाँ V equal to I R है। V equal to क्या होगा दोस्तों, आई अपॉन आर. ये ओम के लॉ से हम जानते हैं। ये आप डायग्राम में देख सकते हो दोस्तों, ये CURRENT SOURCE दिया हुआ है और उसके पैरेलली रेजिस्टेंस। दोस्तों जहाँ CURRENT SOURCE है वहाँ इस CURRENT SOURCE है आई, उसके पैरेलल रेजिस्टेंस आर है कन्वर्जन से पहले, और जब उसको कन्वर्ट कर देंगे दोस्तों तो कन्वर्जन के बाद इक्विवेलेंस VOLTAGE SOURCE V के वी जो होता है वो रेजिस्टेंस के सीरीज कनेक्टेड है दोस्तों। ये देख सकते हैं आप डायग्राम दिया हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम VOLTAGE SOURCE को CURRENT SOURCE में चेंज कर सकते हैं और CURRENT SOURCE को VOLTAGE SOURCE में चेंज कर सकते हैं आसानी से। धन्यवाद दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और अपने फ्रेंड्स के बीच में जो ELECTRICAL से रिलेटेड है उनके बीच में आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आने के लिए।